Hello dear students and all respected viewers, myself Pritam sir and now we will see the first lesson of first standard in Hindi medium तो हाँ dear students, अब हम अपने चैनल the R.A. Academy चैनल पर Hindi medium के भी first standard के जो भी subject से सबको यहाँ पर पढ़ेंगे तो इसलिए dear students, वैसे भी आपको पता है कि यहाँ पर first standard से लेकर के 12th standard तक के almost सभी subject के video lectures हम प्रवाइड कर रहे हैं चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे subscribe कर लेजिए और अपने दोस्तों और अपने रिष्टेदारों के साथ भी इसे share करें ताकि वो भी इसका benefit ले सके तो आए dear students, अब हम start करते हैं कि हमारा जो यह पहला poem है यह है welcome song, यह poem come song है तो बहुत ही सुन्दर सा यह song है, आए इसे हम पहले सुन लेते हैं और सुनने के बाद इसे समझते हैं तो सबसे पहले आपको करना है listen, listen मिन सुनना है and or repeat, repeat मतलब होता है दोहराना, तो प्यारे बच्चों आपको पहले यह प्यार से और अच्छे से enjoy करते हुए सुनना है और उसके बाद इसे दोहराना है और इसे याद भी कर लेना है, बहुत easy poem है बहुत easy और आप एक बार होगे इसे enjoy करोगे और इसे learn भी कर लोगे sing a welcome song ring a joyful bell ding dong ding everybody sing for a new day begins once again sing a welcome song ring a joyful bell ding dong ding everybody sing for a new day begins then come together one and all come together one and all ding dong ding dong ding dong ding happy song of joy we bring ding dong ding dong ding dong ding come together one and all ding dong ding dong ding ding happy song of joy we bring ding dong ding dong ding ding so dear restaurants कितनी प्यारी पुएम है ना ding dong ding dong ding dong ding तो इस तरीके से यह हमारा welcome song sing a welcome song ring a joyful bell ding dong ding everybody sing for a new day brings come together one and all ding dong ding dong ding dong ding happy song of joy we bring ding dong ding dong ding तो dear students इस तरीके से हमने यह पुयम अच्छे तरीके से सुन ली है और I hope कि आपने इसे दोहरा बिलिया होगा अब इस पुयम को हम समझते हैं और इसके बाल दो से पांच बार आपको यह लिखना है और लिख करके आपको याद करना है welcome song मतलब स्वागत गीत sing a welcome song sing मतलब होता है गाना गाना तो आपको welcome song गाना है स्वागत गीत गाना है ring a joyful bell और साथ महीं आपको ring मतलब बजाना होता है a joyful bell यह जो आपको दिखाई दे रही है गंटी यह आपको बजानी भी है तो आप action कर सकते हो गंटी बजाने की और गाते हुए इस स्वागत गीत को फिर कह रहा है ding dong ding everybody sing तो इसको ding dong ding बजाते हुए हर किसी को गाना है everybody मतलब हर कोई sing मतलब गाना गाएगा for a new day begins किसली करना है एक नए दिन की नए करना है यह वाली bell को ding dong ding बजाते हुए welcome गीत गाना है यानिकी स्वागत गीत गाना है आईए तो second stanza में देखते हैं क्या है तो second stanza में कह रहा है come together one and all तो come मतलब आना together मतलब एक साथ आप लोग एक साथ जुन्द में खेलते हो ना वैसे ही come together one and all एक साथ आओ एक और सभी ding dong ding dong ding dong ding dong ding किसे करेंगे इस वाली बेल से करेंगे happy song of joy we bring ding dong ding dong ding dong ding तो जो happy मतलब खुशी खुशी का या जो गीत है happy song मतलब खुशी का गीत of joy से हमें जो joy आएगा जो मजा आएगा वो हम ले करके आएंगे फिर ding dong ding dong ding dong ding करेंगे तो देखिए dear students यह ding dong ding एक साथ जो come together होकर के आएं है सब के सब और आने के बाद ding dong ding करके कितने मजे से कर रहे हैं न तो इसी तरीके से आपको भी enjoy करते हुए इस पोयम को लिखना है learn करना है बोलना है याद करना है और मुझे पूरी आशा है कि आप लोग इस पोयम को अच्छे तरीके से लिखके पढ़के याद करोगे इसे दो से तीन बार चार बार पांच बार दस बार सुने आप दोहराइए ये चीच अपने आप हो जाएगी एक बार और हम लोग सुन लेते हैं इसे तो इस तरीके से ये पोयम हमारी यहां समापत होती है तो प्यारे बच्चों अगले वीडियो में हम मिलेंगे नए पोयम और नए लेशन के एक्स्प्लिनेशन के साथ तब तक आप अपना ध्यान रखिए और ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए अपने दोस्तों में अपने रिस्तदारों में जिनको आप जानते हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी यहां से पढ़ सके चलिए बच्चों अब हम मिलेंगे नए वीडियो में नेक्स्ट एक्स्प्लिनेशन के